Mai Kavi Kaise Bana आत्मकथा। कोई सन 1924 के आसपास की बात है। मैं मथुरा के अग्रवाल विद्यालय में शायद तीसरे दर्जे में पढ़ा करता था। वह भारत का जागरण काल था। समाज सुधार और राष्ट्रीयता दोनों ही अपने पूर्ण यौवन पर थे। शिक्षा संस्थाओं पर भी इनकी गहरी छाप थी। हमारे विद्यालय में भी लगभग प्रति सप्ताह कोई न कोई उत्सव आयोजन होता ही रहता था। मुझे भी इन अवसरों पर उजले उजले कपड़े पहनकर आगे बैठने में बड़ा आनंद आता था। संगीत तो मेरे परिवार के रग-रग में था। मेरे नाना जी नंदन गिरवर अपने दिनों में ब्रज की रासलीलाओं के एक छात्र स्वामी थे। मेरे पिताजी पंडित बृजकिशोर शास्त्री जी को भी स्वर ताल का अच्छा ज्ञान था। मेरी जीजी माँ के बिना तो हमारे गली मोहल्ले में स्त्रियों का कोई गीत वाद्य जमता ही न था। मैं अपने माता-पिता की इकलौती संतान था, इसलिए उनकी अन्य सब चीजों के साथ संगीत भी मुझे विरासत में ही मिला था। अपनी इस बपौती के कारण मैं अपनी कक्षा का मॉनिटर भी बनता था और गणेश चतुर्थी के अवसर पर जब हमारे नगर में विद्यालय की गाती बजाती टोली शोभा यात्रा में निकलती थी तो मैं उसका मन चटुआ बनाया जाता था। लेकिन मेरा यह संगीत ज्ञान मुझे विद्यालय के समारोहों में कोई महत्ता नहीं दिला सका। मुझे किसी संगीत समारोह में अपनी प्रस्तुति देने का अवसर नहीं मिला। यह मेरे साथ सरासर अन्याय था और जहां तक याद पड़ता है, जानबूझकर तो मैंने अन्याय को बचपन से ही सहन नहीं किया। तभी मैंने देखा कि लोगों के मन में संगीत से अधिक कविता की कद्र है। मैंने पाया कि मेरे साथी लड़कों को संगीत सुनाने के लिए तो नहीं, पर कविताएं सुनाने के लिए बड़े चाव से आमंत्रित किया जाता है। मैं देखता कि साथ के लड़कों की कविताएं सुनने के बाद तालियों की तड़तड़ाहट बड़ी सुंदर होती है और उसमें लड़के ही नहीं, अध्यापक भी थोड़ा रस लेते हैं। फिर यह भी देखा कि कुछ अच्छे बुरे की आदर अनादर की सूचना तालियों द्वारा ही प्रकट होती है। मगर कविता के बाद जिस तरह तालियों के खाली बादल गरजते थे, उन्हें देखकर मेरे मन में भी कविताएं सुनाने की लालसा जागृत होने लगी। मथुरा में तब ब्रज भाषा के सुप्रसिद्ध कवि श्री नवनीत चतुर्वेदी जी जीवित थे।
उनकी वहां अच्छी शिष्य मंडली थी। इन शिष्यों को ब्रिज भाषा के अनेक चुटीले कवित्त सवैये कंठस्थ रहते थे। बसंतोत्सव के फूल डोलों, सावन के हिंडोलों और कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर जगह-जगह इनके पढ़त दंगल जुटा करते थे, जिसमें दूर-दूर के कवित्त सवैये पढ़ने वाले मथुरा की जमीन पर आया करते थे और हार जीत की बाजी लगा करती थी। इनमें से एक हमारे पड़ोसी रामलाल जी भी थे। यूं तो वह उम्र में मुझसे थोड़ा बड़े थे, लेकिन कवि होने के कारण समाज में उनकी गिनती समझदारों में हो चली थी। मैंने रामलाल जी से मेल-जोल बढ़ाना प्रारंभ किया। मैं भी अब ब्रिज भाषा के पुराने काबिल सवैये याद करने लगा और विद्यालय में उन्हें अपना बता बता कर सुनाने लगा। पर शीघ्र ही मैंने देखा कि मतीराम, भूषण, प्रज्ञाकर, ग्वाल, रसखान और नवनीत के छंदों को अधिकांश सुनने वाले पहचान जाते हैं। पहचानने के बाद उनमें सुनाने वाले के प्रति उतना आदर नहीं रह पाता जितना कि मैं चाहता था। तब मैंने अपनी राह बदली और रामलाल जी से खुशामद कर करके अपने नाम की कविताएं बनवाने लगा और विद्यालय के उत्सवों में छाती तान कर उन्हें गर्व से सुनाने लगा। थोड़े ही दिनों में श्रोताओं पर रौब जम गया कि मैं भी अक्षर जोड़ लेता हूँ। तभी सिर मुड़ाते ही ओले पड़े। हमारे नगर में प्रतिवर्ष नुमाइश लगा करती थी और उसमें हर बार एक कवि सम्मेलन हुआ करता था। इसमें पर्व समस्या पर एक घंटे की प्रश्न प्रतियोगिता होती थी और सर्वोत्तम तीन समस्या पूर्तियों पर जिले के कलेक्टर के द्वारा पुरस्कृत किया जाता था। इसके लिए शिक्षा संस्थाएं भी अपने यहाँ से चुने हुए छात्र कवि भेजा करती थीं। इस बार हमारे विद्यालय से हमारा नाम प्रतियोगिता के लिए प्रेषित किया गया था। जब मुझे इस बात का पता चला तो मुझे काट मार गया। मैं घबराया हुआ अपने क्लास टीचर के पास गया। मेरे क्लास टीचर श्री कामेश्वर नाथ जी थे। वे पक्के आर्य समाजी थे। मेरे पिताजी के मित्र भी थे, पर मुझ पर भी उनका बड़ा स्नेह रहता था। मुझ जैसे शरारती बच्चे को मुंह लटकाया हुआ देखकर वे बोले, असुर जी, क्या बात है? मैं धरती की तरफ देखता रहा। उन्होंने समझा कि मैंने कोई गलती की है जो धरती की तरफ नजरें गड़ाए खड़ा हूं। फिर जरा रुखाई से पूछा, बताओ ना, क्या बात है? मेरे मुंह से फिर भी कोई बल नहीं निकला।
लेकिन मेरी आंखों की आर्द्रता और मुंह की बेबसी ने उनकी बेरुखी को ठंडा कर दिया। उन्होंने अनुभव किया कि जरूर कोई गंभीर समस्या है। मेरी पीठ पर हाथ फेरते हुए बोले, बोलो बेटे, क्या समस्या है? तब मैंने उन्हें बताया कि हेडमास्टर जी द्वारा मेरा नाम कवि प्रतियोगिता में भेजा गया है। यह सुनकर उन्हें हंसी आ गई। कहने लगे, <laughs> हाँ तो क्या हुआ? शाम को ठीक समय पर पंडाल में पहुंच जाना, मैं भी वहीं मिलूंगा। मैं जब तक कुछ और कहता तब तक उन्होंने कहा, झिझक तो शुरू शुरू में होती ही है, पर नालायक तूने झिझकना कब से सीख लिया? मैं इस समय बड़ी असमंजस की स्थिति में था कि कहूं या ना कहूं। अंत में साहस करके मैंने कह ही दिया कि मैं जो कविताएं सुनाया करता हूं वे तो सब पराई होती हैं। यह सुनकर भी मास्टर जी ने कुछ नहीं कहा, पर कोई और अवसर होता तो कान लाल कर दिए गए होते, लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। मुस्कुराकर बोले, धत तेरी की, पर अब क्या हो, हमने तो विद्यालय से अकेले तुम्हारा ही नाम भेजा है, तुम्हारे न जाने से बड़ी बदनामी होगी। मैं चुपचाप शांत खड़ा था और वे भी कुछ देर शांत रहे। फिर एकाएक मेरा भविष्य जैसे उनकी आंखों में चमक गया हो, ऐसे उत्साह से भरकर बोले, कविता करना बहुत आसान है, तुम घबराओ नहीं। देखो वहां मामूली सी समस्याएं दी जाएंगी, यही कि आई है, गाई है, सुहायो है आदि। तुम ऐसा करना कि जो भी समस्या तुम्हें दी जाए पहले उसकी चार तुकें जमा लेना। उदाहरण के लिए अगर कोई है समस्या दी जाए तो पहले छाई है, भाई है, एक और लिख लेना। समझ गए ना? मैंने भी छंद रचना के पहले पाठ को हृदयंगम करते हुए स्वीकृति सूचक सिर हिलाया। तो बताओ, सुहायो है कि क्या तुकबंदी करोगे? सारी हिचक दूर हो गई थी और मैंने तड़ाक से जवाब दिया, आयो है, गायो है, भायो है। शाबाश, बस एक काम और करना। वह बताने लगे, देखो एक कवित्त में चार पंक्तियां होती हैं और हर पंक्ति में इकतीस अक्षर होते हैं और अंत के अक्षरों में वही तुकें रख देना, कविता बन जाएगी।
यूँ तो गणित में मैं कभी भी अच्छा नहीं रहा। हमेशा तिमाही छमाही में इसमें मुझे अंडा ही मिलता और सालाना में बड़े प्रयत्नों के बाद प्रमोशन मिलता। मगर उस दिन मानो जैसे गणित मेरे अंदर घुस गई। कविता की यह जटिल गणित मुझे तुरंत समझ में आ गई। मुझे आज भी याद है कि उस दिन जब मैं नुमाइश में कविता की प्रतियोगिता में पहले पहल पहुँचा तो मेरे मन में कोई दुविधा या संकोच नहीं था। यद्यपि आगत कविजनों में मैं सबसे छोटा था, केवल ग्यारह वर्ष का। प्रतियोगिता में समस्या दी गई, कर्ज को करबो और मरबो बराबर है। मैंने फौरन बराबर शब्द को पकड़ा और कुल स्केप साइज के कागज की दाहिनी तरफ एक के नीचे एक लिखना शुरू किया। सरासर है, झराझर है तथा बराबर है कि तीसरी तुक अपर है लिखकर फौरन समस्या पूर्ति कर डाली। समस्या पूर्ति के लिए वैसे एक घंटे का समय दिया गया था, मगर मैंने कोई बीस मिनट में ही जैसे तेज विद्यार्थी की भांति सवाल हल करके स्लेट मास्टर साहब को अर्थात कागज परीक्षक को थमा दिया था। इसके बाद मुझे मंच पर कविता पाठ के लिए बुलाया गया। मैं उत्साह के साथ भीड़ को चीरता हुआ मंच पर आया। विश्राम घाट के चौराहे वाले हनुमान जी को मैं रोज संध्या के समय हनुमान चालीसा सुनाया करता था। बस मन ही मन उनका स्मरण किया और हाथ हिला हिलाकर कविता सुनाने लगा। स्वर मेरा सधा हुआ था और बचपन में शक्ल भी बुरी नहीं लगती थी। लोगों ने जो बच्चे के मुँह से कच्ची समस्या पूर्ति सुनी तो गदगद हो गए। सभी लोग प्रशंसा और आश्चर्य के भाव से मुझे देख रहे थे। कविता की समाप्ति के बाद मैं तालियों के तूफान में जो खोया तो फिर सुधबुध नहीं रही। मेरी सांस फूलने लगी, पसीने आ गए। शायद और देर होती तो मैं मंच पर ही बैठ जाता। तभी हमारे विद्यालय के हेडमास्टर श्री मुकुट बिहारी लाल जी तेजी से मंच पर आए और उन्होंने मुझे दौड़कर गोदी में उठा लिया। एक क्षण को तो मुझे लगा कि मानो साक्षात देवी सरस्वती ने मुझे अपने अंक में भर लिया है। उनकी गोद में जाते ही मेरा सम्मान कई गुना बढ़ गया। मेरे विद्यालय के लड़के जोर-जोर से तालियाँ बजा बजा कर कूदने लगे। मैंने गोदी से उतरकर हेडमास्टर साहब और क्लास टीचर श्री कामेश्वर नाथ जी के चरण छुए। इस प्रकार मेरी पहली कविता ने ही मुझे जन समुदाय के मध्य कवि होने का दर्जा दिला दिया। घड़ी भर में ही चोर से साहूकार हो गया।